गाइज आज का यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्लस यूजफुल बनने वाला है, सो प्लीज आप इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसा कमाल का ब्यूटीफुल ट्रिक बताऊंगा जिसका इस्तेमाल करने के बाद आपका नॉर्मल स्मार्टफोन इतना ज़्यादा खूबसूरत, इतना ज़्यादा अमेजिंग देखने में लगेगा कि कोई भी व्यक्ति अगर आपके स्मार्टफोन को देखेगा तो वो देखकर बिल्कुल चौंक जाएगा और आपसे पूछेगा कि भाई तू अपने फ़ोन के अंदर कौन सा सेटिंग ऑन किया है, कौन सा ट्रिक तू यूज़ कर रहा है जो तुम्हारा नॉर्मल स्मार्टफोन इतना ज़्यादा खूबसूरत बन गया है। दोस्तों ये जो ट्रिक है ना काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है, काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। इस ट्रिक को यूज़ करने के बाद आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन को जो है काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लुक दे सकते हो। तो अगर आपको जानना है कि ये कौन सा ट्रिक है, कैसे इसे यूज़ करना है, तो फिर इसके लिए आप इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखना। चलिए सबसे पहले इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आपको एक काम करना है, अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। इस लाइक के बटन पे क्लिक करके उसके बाद नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देखने को मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ इस घंटी वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ऑल पे सेलेक्ट कर दीजिएगा। ठीक है, इतना काम करने के बाद आपको नीचे आना है और नीचे आकर आपको एक कॉमेंट करना है। यहाँ पर आपको लिखना है नाइस ट्रिक। जी हाँ दोस्तों, आपको कॉमेंट में लिखना है नाइस ट्रिक। तो बस आपको ये छोटा सा काम वीडियो देखने से पहले कर लेना है। चलिए मैं आपको इस ट्रिक के बारे में बता देता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यह ट्रिक यूज करके दिखा देता हूं, फिर मैं आपको आगे बताऊंगा कि कैसे आप इसे जो है अपने फोन के अंदर यूज कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं एक ऑप्शन है ट्रांसपेरेंट वॉलपेपर, मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूं। उसके बाद यहां पर आप देख सकते हैं सेटिंग्स का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करके मैं होम स्क्रीन को सेलेक्ट कर लेता हूं। उसके बाद दोस्तों गाइज आप यहां पर देख सकते हैं कि मेरा जो फोन है वो पूरा का पूरा ट्रांसपेरेंट हो चुका है। ये जो फीचर है दोस्तों कभी भी आपको एंड्रॉइड फोन के अंदर देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आप इसे जो है इस ट्रिक को यूज करने के बाद यूज कर सकते हैं अपने फोन के अंदर। यहां पर आप देख सकते हैं मेरे फोन का जो पिछला कैमरा है वो चालू हो गया है। यहां पर आप देख सकते हैं आप अपने फोन को यूज तो कर ही सकते हैं, साथ ही साथ आप जो है आपका जो फोन है वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग लुक देगा, काफी ज्यादा ब्यूटीफुल लुक देगा। आप यहां पर देख सकते हैं जो कुछ भी करेंगे आप वो सब कुछ आपको पीछे जो है देखने को मिल जाएगा। यहां पर आप देख सकते हैं ये कितना खतरनाक, कितना कमाल का ट्रिक है। तो दोस्तों अगर आप इसे यूज करना चाहते हैं ना तो फिर इसके लिए आपको अपने फोन के अंदर एक छोटी सी ऐप को डाउनलोड करना पड़ेगा। दोस्तों इस ऐप का जो लिंक है मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आपको यहाँ पर लिंक देखने को मिल जाएगा। आप इस लिंक पे क्लिक करके उस ऐप को अपने फोन में डाउनलोड कर लेना। ऐप को डाउनलोड करने के बाद कुछ इस तरीके से इसे ओपन कर लेना है। जैसे ही आप इसे आपको डाउनलोड करके अपने फोन के अंदर ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह से आपके सामने इसका इंटरफेस आ जाएगा। यहां पर आपको स्टार्ट का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद अलाउ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहां पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ट्रांसपेरेंट वॉलपेपर, सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो उसके बाद सेटिंग्स का एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करके होम स्क्रीन को चूज कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इस ऐप से जो है आपका ट्रांसपेरेंट वॉलपेपर लग जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कितना कमाल का यहाँ पर देखने को मिल रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे फोन के मेरे जो मतलब जो भी फ्लावर्स वगैरह है यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ये कितना कमाल का लग रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी अपने स्मार्टफोन को जो ट्रांसपेरेंट बना सकते हैं और जो कोई भी आपका फ्रेंड आपके मोबाइल को देखेगा वो देखकर तो हंड्रेड परसेंट चौंक जाएगा और आपसे पूछेगा कि भाई तू अपने फोन के अंदर कौन सा ट्रिक यूज किया है जो तुम्हारा फोन बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो चुका है।
तो दोस्तों है ना काफ़ी कमाल का ट्रिक। इस ट्रिक से आप जो अपने दोस्तों के बीच काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट बन सकते हैं। तो इस ऐप का जो लिंक है मैंने इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहां से इसे डाउनलोड कर लेना। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।